Thirty three into fifty four, thirty three into fifty four का ये एक three B H K house plan. इसका चौड़ाई है थर्टी थ्री फीट और इसका लंबाई है फिफ्टी फोर फीट। देखिए इसका लंबाई ये है फिफ्टी फोर फीट। अगर ये जो स्टेप है सामने, अगर ये स्टेप का लेंथ मिला लेते हैं तो ये टोटल हो जाएगा फिफ्टी फाइव फीट एट इंच। और इसका चौड़ाई है थर्टी थ्री फीट। ये एक thirty three into fifty four का एक दक्षिणमुखी Ghar Ka Naksha, एक South Facing House Plan और ये एक three B H K house plan. ये है घर का फ्रंट साइड और ये है साउथ डायरेक्शन और ये बैक साइड, ये है नॉर्थ डायरेक्शन, ये राइट साइड ये है ईस्ट डायरेक्शन और ये लेफ्ट साइड ये है वेस्ट डायरेक्शन। ये है घर का फ्रंट और घर के सामने यहाँ पर एक फोर फीट वाइड का बरामदा है और ये है स्टेप। ये दो स्टेप चढ़ने के बाद ये फोर फीट वाइड का बरामदा और ये है घर का एंट्री डोर। और ये लेफ्ट साइड में देखिए यहाँ पर है parking cum garage, 11 feet 8 inch into fourteen feet का एक गैरेज है, parking cum garage. 11 feet 8 inch horizontally है और ये 14 फीट है वर्टिकली। और ये है ड्राइंग रूम, ये एंट्री करेंगे तो ये है drawing room, 10 feet into ten feet ten inch. इसका लंबाई 10 फीट और इसका चौड़ाई भी 10 फीट। घर के सामने यहाँ पर देखिए ड्राइंग रूम में एक खिड़की है वेंटिलेशन के लिए। और ये राइट साइड में ये है किचन। किचन का डायमेंशन है 8 feet into ten feet, 8 feet है हॉरिजॉन्टली और ये वर्टिकली है 10 फीट। ये है किचन का स्लैब और ये राइट साइड में एक खिड़की है। और यहाँ से अंदर जाएंगे तो देखिए बीच में एक हॉल है, ये एक बड़ा सा hall, 14 feet into twenty four feet eight inch. 14 feet ये हॉरिजॉन्टली है और ये 24 फीट 8 इंच, यानी ये जो वॉल है यहाँ से लेके यहाँ तक ये है 24 फीट 8 इंच, यहाँ से यहाँ तक ये है 24 फीट 8 इंच और ये हॉरिजॉन्टल है 14 फीट। और ये लिविंग रूम के एक कोने पर देखिए यहाँ पर पूजा घर है, 4 feet 6 inch into seven feet का है पूजा घर। और वेंटिलेशन के लिए इसमें देखिए दो खिड़कियां हैं, यहाँ पर एक खिड़की और यहाँ पर एक खिड़की और Pooja room में एक खिड़की है। और ये बाएं तरफ यहाँ पर है वेस्ट, ये ये है मास्टर बेडरूम।
मास्टर बेडरूम का डायमेंशन है 16 feet 6 inch into 12 feet. 16 feet 6 inch horizontally है और ये 12 फीट वर्टिकली है। और यहाँ पर है मास्टर बेडरूम का अटैच टॉयलेट। ये अटैच टॉयलेट का डायमेंशन है 7 feet 6 inch into 4 feet 5 inch. 4 feet 5 inch है चौड़ाई और इसका लंबाई है हॉरिजेंटली 7 फीट 6 इंच। इसके पास यहाँ पर है एक common toilet 7 feet into 4 feet 5 inch. ये दोनों टॉयलेट का साइज समान है और ये सामने एक बेसिन के लिए एक पॉइंट है। और ये है Staircase, 7 फीट वाइड का Staircase ऊपर जाने के लिए, ये इनसाइड Staircase है। और यहाँ पर देखिए बेडरूम नंबर 3, ये है बेडरूम नंबर 2, ये है बेडरूम नंबर 1, ये है मास्टर बेडरूम और ये है bedroom number 2। 14 feet into 12 feet, 14 feet है हॉरिजेंटली और ये 12 फीट वर्टिकली है। एक बड़ा सा बेडरूम, पीछे एक खिड़की और ये राइट साइड में एक खिड़की वेंटिलेशन के लिए। इसका अटैच टॉयलेट यहाँ पर है 4 feet 6 inch into 8 feet 6 inch, 4 feet 6 inch horizontally और 8 फीट 6 इंच वर्टिकली। यहाँ पर एक बेसिन पॉइंट है और ये लेफ्ट साइड में एक बेडरूम, ये bedroom number 3, 12 feet into 12 feet का बेडरूम, हॉरिजेंटली 12 फीट और ये वर्टिकल 12 फीट। पीछे एक खिड़की और ये बाएं तरफ एक खिड़की है। दोस्तों ये एक south facing 3 BHK house plan, इसमें 3 बेडरूम है। ये है मास्टर बेडरूम, ये है बेडरूम नंबर 2 और यहाँ पर है बेडरूम नंबर 3। इसमें 3 बेडरूम, एक हॉल, ये बड़ा सा हॉल है लिविंग हॉल, एक किचन, किचन यहाँ पर है। और इसके साथ साथ देखिए क्या क्या एक्स्ट्रा है, ये ड्राइंग रूम भी है इसमें, एक parking के लिए गैरेज है, पूजा घर भी है और इनसाइड Staircase है। इसमें 3 टॉयलेट है और इनमें से 2 टॉयलेट अटैच है, ये टॉयलेट अटैच और ये अटैच टॉयलेट, एक कॉमन टॉयलेट। और घर के सामने एक 4 फीट वाइड का बारंडा है। ये वाल का थिकनेस है 10 इंच का। ये देखिए जितना भी मोटा वाला वाल है ये सब 10 इंच का है और ये जो भीतर पार्टीशन वाल है पतला वाला वाल ये सब 5 इंच का है। ये है 5 इंच का, ये है 5 इंच, ये भी 5 इंच और ये जो टॉयलेट में यहाँ पर 5 इंच का है। तो चलिए देखते हैं इसका प्लिंथ एरिया कितना है, 33 इंटू फिफ्टी फोर। इसका प्लिंथ एरिया है 1782 स्क्वायर फीट।
दोस्तों, ये नक्शा आप लोगों को कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट कीजिए। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। धन्यवाद।